और उन्होंने जो घटना करा दिया ये बहुत ही निंदनी है मैं नहीं चाह रहे थी कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था ना ही मेरा अजबन ने सोचा होगा कि इस तरह से हो सकता है सुरक्षा के परपस से तो वो था कि हाँ ये कर सकता है लेकिन ये नहीं सोचा था कि घर चड़ क करके ही ऐसा बार करेगा वो तो वो किसी को भी आगे बढ़ने ने देगा इसलिए मैं चाह रहे हूं कि वो जड़ से ही खतम हो जाएं जड़ से खतम होगा तभी समाज आगे बढ़ सकेगा आपने देखा कल सजा हुई अतीक एहमद जो उनका किस तरीके से खौफ पूरे प्रियाग राज मेरा किस तरह से दिन दाड़े गोली बारी चली आपके पती की भी हत्या कर दी और ना जाने उनके गुनाओं की संख्या कितनी बड़ी हो आप सब से पहले क्या कहेंगी जब कल स तो मैं उनकी सजा का सम्मान करती हूं क्योंकि वो अप्रन केस में सजा मिली थी तो उन्हें जाहिर सी बात है उन्हें कारावा सिया तो फासिक सजा होती मैं मांग फासी की ही कर रही थी क्योंकि मों उम्किम था और मैं चाह रही थी क्योंकि एक तरह से अतिकमत जिस तरह से आ करके मेरे हजबन को खतम किया जो कि मेरे हजबन कभी कुछ नहीं सिर्फ कलम की लड़ाई लग रहे थे और अपने इन कागज पत्तुल की जरीए ही उन्होंने जो कुछ किया कभी उनके घर में या उनके परिवार में या किसी को भी चोट नहीं पहुचाई और आज वो उन्होंने उनके बच्चों ने आकर के और उन्होंने जो घटना करा दिया ये बहुत ही निंदनी है मैं नहीं चाहा रहे थी, मैं नहीं चाहा रहे थी, क्या मैंने कभी सोचा भी नहीं था, ना ही मेरा अध्मन नहीं सोचा होगा, कि इस तरह से हो सकता है, सुरक्षा की परपस से तो वो था कि हाँ यह कर सकता है, लेकिन यह नहीं सोचा था कि घर चड़ करके ही ऐसा बार करेगा तो मेरे समझ से ये ठीक नहीं था, मैं तो फासी की ही मांग कर रहे थी क्या अभी आपको लगता है जिस तरीके से जेल में रहते हुए अतीक एहमद ने हत्या करा दी अपने गुर्गों से अभी भी डर लगता है जब तक उसे फासी की सजाना हो या लोग तो ये भी कह रहे थे कि इनसाफ मिलना चाहिए, वो खत्मोना चाहिए लोग गाड़ी पलटने की मांग लगतार कर रहे थे क्या आपको लगता है कि अभी भी डर उसका खौफ पना रहेगा अभी भी कोई ऐसा फरक नहीं पड़ता सिर्फ जेल में रहने देखे सजा तो मिली है लेकिन सजा में ग्यारा लोग नाम जगते जिसमें से तीन को मिला और एक खत्म हो गया बाकी साथ रहा हो गया तो आज ऐसा नहीं है कि वो बरेली जेल में या साबरमती जेल में बैटा था तो वो नहीं घटना किया आज सबूत की तौर पर मेरे हाजबन को सारा समाज और सारा हैनि पूरा समाज और जहां तक है सब को पता है इस चीज़ की खबर हो चुकी है कि कैसे हुमिश्पाल को खतम किया गया और कौन कामरे के सामने आया इसलिए मैं आपके माध्यमों के द्वारा मैं सरकार को अपनी सुरक्षा की मांग करती हूँ कि जो आदमी इस तरह से हत्या कर सकता है तो वो किसी को भी आगे बढ़ने नहीं देगा इसलिए मैं चार हूँ कि वो जड़ से ही खतम हो जाए जड़ से खतम होगा तभी समाज आगे बढ़ सकेगा जाहिर थी बात है बाबा जी ने जो बात कही है कि माफियाओं को मिट्टी में मिला दिया है जाएगा तो माफिया का क्रेडिटी तो अतिकामा दश्रफ खुद अपने आप ले लिए क्योंकि उन्होंने जिस तरह से किया रंगदारी किया और दूसरों के हाँ आप विवरन सब जानते ही हैं मुझे बताने जुरुत ही नहीं पड़ेगी तो जब इस तरह से कर सकता है वो आदमी तो वो जीवित रहने लाइक भी नहीं है तो इन्हें माफियाओं को जो बाबा ने कहा है तो वो सत्तिता कर दे कि उन्हें मिट्टे में मिला दे तब ही मेरे मुझे सांती मिलेगी कि उन्होंने जो अपने वचन को कहा है तो पूरा गिया उन्होंने आपको उम्मीद लग रही है मुख्यमंत्री योगी से या आप मांग करते हैं कि एक और बड़ी कार्रवाई कुछ होनी चाहिए ताकि नामों निशान पूरी तरह से मिट जाए जी हाँ मैं उनसे और आगे उम्मीद लगा के बैटी हूँ कि यहाँ ये चीज पूरा करें वो उनको खतम करें उनका अस्तित्तों खतम करें जैसा उन्होंने कहा है कि ये समाज जो है तेहवारों का हो तो उसी तरह से यहाँ ये भारत उत्तर प्रदेश जाना जा तेहवार कि माद्यम से ना कि माफियाओं के माद्यम से अब जिस तरीके से साथ लोग बरी हो गए आगे इनके खिलाफ आप किस तरीके से क्या उपरियादा लज जाएंगे लड़ाई लड़ाएंगे लंबी जी हाँ मैं हाई कोट और सुप्रिम कोट तक पी जाओंगी इनको घजीट के ले जाओंगी और नयाय पाओंगी मैं उम्मीद लगा के बैटे हूं कि मुझे नयाय मिलेगा और बाकी सब मैं बावाजी पर छोड़ दिया वो जो कुछ करेंगे सब अच्छा करेंगे